दबंग सर्पंच पती की मनमानी फर्जी मस्टर के सहारे लाखो रुपए का गमन इस राशी का गमन करने में स्थाने प्रशासन का है मुख्ययोगदान क्योंकि बिना स्थाने प्रशासन की सहमती से नहीं हो सकती थी धनराशी की निकासी सूत्रों की माने तो इस धनराशी के बंदरबाट में मुख्यता स्थानी प्रशासन का है सहयोग एक तरफ केंद्र वार राजी सरकार पंचायत एवं ग्रामीन विकास विभाग के लिए महत्वकांजी योजना को संचालित कर विकसित भारत के सपने को पूरा करने के लिए लाख रुपए स्विक्रती करती है लेकिन जमीनिस्तर के जिम्मेदार अधिकारी एवं कर्मचारी वपंचायत प्रतीनिधी की मिली भगत से लाखों रुपए का बंदरबाट का विकास के नाम पर पलीता लगाया जा रहा है कैसा ही मामला पन्ना जिले के जन्दबत पंचायत शेहनगर छेतर अंतरगत ग्राम पंचायत सलईया फेरन सिंग का सामने आया है जहाँ ग्रामीनों ने सरपंच पती पर शास की राशी का बेना कारे करवाय बंदरबाट वगुंडगर्दी के आरोप लगाया है ग्रामीनों ने बताया की ग्राम पंचायत सलईया फेरन सिंग के हिनोती धाम में समुदायक पोशक वाटिका के लिए अनुमाने 6 लाख रुपे राशी स्वीकरत की गई थी लेकिन सरपंच पती द्वारा दबंगई दिखाते हुए स्थाने अधिकारियों की मिली भगत से कारे को सिर्फ कागजों में ही शुरू किया और कागजों पर ही खतम करके फटजी मस्टर जाली कर लगभग दो लाख रुपे राशी का अहरान कर लिया गया है तो वहीं लगभग दो वर्ष से सरपंच पती की दबंगई में यह ग्राम पंचायच चल रही है लोग दभी जुबान में यहां तक कहते हैं कि यह पंचायच छेतर में ब्रश्चाचार एवं दबंगई के लिए नमबर वन के लिए जानी चाती है अब देखना यह होगा कि खबर प्रकाशित होने के बाद इस्थानी एवं जिला प्रशासन के कानों तले जू रेंगती है या नहीं यदि जू रेंगती है तो क्या कालेवाही करती है पीबीसी के लिए शेहनगर से अजय विश्व करमा के रेपॉर्ट थे तो यहां पर यह कैसा मामला का भी चलती हैं मस्टों में केवल काम चलता है और कम से कम 5-7 लाक क्या गवान होच ओगा है यहां सरकारी पैसे का यहां आप मौकर पे दिख लिए यहर नपफावरा लगा है न गयती लगी है और जो यहां कर सर सर्पंच है यहां लेकर उसका जो पती है स्री छोटे लालो दी वो सरपंची चलाता है वो बहुत दवांग है और कौछ वाला है कौन ची तलईया है कि कौन सा इस्थान है जिननत अलाब कहलाता है तो अभी इसमें काम बेगार कुछ हुआ है मतलब मजदोरों से कुछ भी काम नहीं हुआ सारे ए सब्सक्राइब करता है किसी पार्टी का कार करता है सक्रिय कार करता है अभी इसके एक साल पहले पेंजन वाला मुद्धा उठाता है कुछ नहीं हुआ तक इस्तिति आई कि जो सर तीस साल के लोग है उने लोगों को पैंसन दी गई हमारी पंचा इसी सर पंच के द्वारा इसकोई जाचकारवाही हमने खुब बहुत सारी सिकायते हुए और इसके महताई की उमर साट साल थी इतना तक फरजिवारा हुए इस पंचाज में लेकर आज दिनांक तक कहीं कोई कारवाही ने वी जबकि आज भी रहा है तरह साल का हो रहा है अभी इसकी उमर देग लिए सर 55 से 56 साल के सम्सके उसकी उमर होगी एक देगे एक डिए एक सरपंच करना अनिता भाई लोगी आपके पंचा नत्रगर जो निर्मार कार है वहां पर ग्रैमिलों ने अरोब लगाया है कि आपके दोरा आपी सरपंच पर दिए आपके दोरा परजी मस्टर जारी करकर राशी तो आहरट हिया रहा है क्या कहींगे आग सिकिस किति वार्व अभी वहां से कित्ती रासी आयरत हो चुकी है लेकिन अभी मस्तर देखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूस को बैल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999